नमस्कार, आप देख रहे हैं kabeer news और मैं हूं आपके साथ ऋचा कमल। खबरों की शुरुआत करने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जजों की आलोचना पर सुप्रीम कोर्ट की सख्ती, सजा के तौर पर केरल बाढ़ पीड़ितों की मदद के दिए निर्देश। सावन और आगामी त्योहार बकरीद को मद्देनजर रखते हुए प्रशासन ने रूट मार्च निकाला। बिहार में एक महिला पर हत्या के शक में भीड़ ने बगैर कपड़ों के घुमाया और पीटा। 13,000 करोड़ घोटाले का मुख्य आरोपी यूके में सीबीआई ने की प्रत्यर्पण की अपील। और अब खबरें विस्तार से। सुप्रीम कोर्ट ने जजों की आलोचना पर सख्ती दिखाते हुए कहा है कि यह एक नया ट्रेंड बन गया है। कोर्ट ने कहा कि इस प्रवृत्ति को रोकने के लिए हमें कठोरता दिखानी होगी। सुप्रीम कोर्ट ने इस संबंध में अवमानना के दोषी वकील को सजा के तौर पर केरल बाढ़ पीड़ितों के लिए सहायता राशि दान करने का भी निर्देश दिया है। गौरतलब है, अटॉर्नी जनरल के.के. वेणुगोपाल ने भारतीय मतदाता संगठन के महासचिव और वकील विमल वाधवन के खिलाफ लिखित में प्रमाण दिए हैं। इसके आधार पर कोर्ट ने वाधवन को अवमानना का दोषी माना। बेंच में चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा के साथ जस्टिस AM Khanwilkar और जस्टिस DY Chandrachud शामिल थे। कोर्ट ने कहा कि यह काफी अपमानजनक है, यह बुरा परिणाम वाला होगा। जब अवमानना के आरोपी वकील ने कोर्ट से नरम दिली की अपील की और हाथ जोड़कर माफी मांगी तो बेंच ने पूछा, आपने केरल बाढ़ पीड़ितों के पुनर्वास के लिए क्या किया है? तब वाधवन ने कहा कि वह 50,000 की रकम दान करना चाहते हैं, लेकिन एजी ने इसे 5 लाख करने की मांग की। आपको बता दें कि अवमानना के दोषी वकील ने जब कोर्ट से रहम की गुहार लगाई तो बेंच ने कहा, अटॉर्नी जनरल ने केरल बाढ़ पीड़ितों की सहायता के लिए 1 करोड़ की राशि दान की है। जस्टिस DY Chandrachud ने कहा, अवमानना का दोषी करार करते हुए हमें खुशी नहीं मिलती, लेकिन इन दिनों जजों की आलोचना का यह एक ट्रेंड बन गया है। हम इस प्रवृत्ति को बढ़ावा नहीं दे सकते हैं। वाधवान ने सुनवाई से पहले ही बिना किसी शर्त के माफी मांगते हुए कहा कि उन्हें अपनी गलती का एहसास है। सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की अगली सुनवाई 27 अगस्त को होगी। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट जज ने राहत कोष में दिया योगदान।
जी हां, केरल में आई भारी बाढ़ से सुप्रीम कोर्ट भी आहत है और जज भी राहत कोष में योगदान दे रहे हैं। जी हां, भारत के मुख्य न्यायाधीश दीपक मिश्रा ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जज केरल बाढ़ को लेकर राहत कोष में अपना योगदान देंगे। सुप्रीम कोर्ट के प्रत्येक जज मुख्यमंत्री राहत कोष में 25,000 देंगे। सीजेआई दीपक मिश्रा ने कहा कि वो मुख्यमंत्री राहत कोष में योगदान देंगे। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने केरल में बाढ़ की विभीषिका की वजह से 1 करोड़ लोगों के बेघर होने का जिक्र किया। दरअसल अवमानना के एक मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने केरल की बाढ़ का मामला उठाते हुए कहा है कि केरल के हालात बेहद खराब हैं। खुद अटॉर्नी जनरल राहत कोष में 1 करोड़ रुपए दे चुके हैं। तो वहीं केरल में राहत सामग्री पहुंचाने में सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस कुरियन जोसेफ भी अपने तमाम प्रयास कर रहे हैं। दरअसल केरल के लोगों की मदद करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस कुरियन जोसेफ और जस्टिस के.एम. जोसेफ आगे आए थे। कुछ वकीलों द्वारा राहत सामग्री वसूलने के लिए पहुंचने पर कोर्ट के सामने कलेक्शन पॉइंट पर पहुंचकर दोनों जजों ने दान दिया था। इन जजों ने कितना दान दिया इसका खुलासा तो नहीं हो पाया है, लेकिन बताया गया था कि इन जजों ने केरल में राहत के लिए अच्छी खासी रकम दान की है। आपको बता दें कि अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने केरल में आए भयंकर तबाही से निपटने के लिए केरल के मुख्यमंत्री आपदा कोष में 1 करोड़ रुपए दिए थे। अटॉर्नी जनरल के पुत्र और वरिष्ठ वकील कृष्णन वेणुगोपाल ने भी 15 लाख रुपए मुख्यमंत्री आपदा कोष में दिया था। वरिष्ठ वकील सीयू सिंह ने 5 लाख रुपए दिए थे। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन 30 लाख रुपए पहले ही दे चुका है। SCBA ने वकीलों से केरल में हुई तबाही से निपटने के लिए वकीलों से मदद का आह्वान किया था। सावन के पावन पर्व के चलते बीच में एक और त्योहार पड़ गया, जिसके चलते लोगों में लड़ाई दंगे भी हो सकते हैं। जी हां, आपको बता दें कि सावन के साथ साथ बुधवार यानी कल बकरीद भी पड़ गई है, जिसको लेकर पूरा पुलिस प्रशासन पहले से ही सचेत हो गया है। प्रशासन का मानना है कि इन दोनों त्योहारों के एक साथ पड़ जाने से लोगों में झगड़ा भी हो सकता है। इसी बात के चलते बांदा पुलिस अधीक्षक के द्वारा सावन माह तथा आगामी त्योहार बकरीद को मद्देनजर रखते हुए सभी पुलिस कर्मियों ने पैदल रूट मार्च निकाला। जी हां, आपको बताते चलें कि पुलिस अधीक्षक बांदा शालिनी जी के द्वारा अलीगंज चौकी से होते हुए जामा मस्जिद, मर्दान नाक, कलवनगंज चौकी, चौक बाजार घूमते हुए पुनः अलीगंज चौकी पहुंच पुलिस अधीक्षक द्वारा सभी चौकी इंचार्ज और दल बल के साथ पैदल रूट मार्च करके शहर का जायजा लिया और पुलिस अधीक्षक शालिनी जी ने पुलिस क्लब के ऑफिसरों को निडर करवाया और कहा कि बकरीद के चलते 22 तारीख से लेकर और 24 तारीख तक सभी लोग अपनी ड्यूटी बहुत ही कायदे से निभाएंगे। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि कोई भी एक जगह पर बैठा नहीं रहेगा, क्योंकि सावन में बकरीद पड़ने से हर जगह का माहौल काफी गर्म रहेगा। बिहार के भोजपुर जिले से मानवता को शर्मसार करने वाली एक घटना सामने आई है, जहां पर कुछ लोगों ने एक युवक की हत्या के शक पर एक महिला को पहले तो खूब पीटा और बाद में उसे बगैर कपड़ों के घुमाया। घटना के सामने आने के बाद पुलिस ने आनन फानन में मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस की शुरुआती जांच में पता चला है कि आरोपी लोगों को शक था कि महिला ने एक युवक की हत्या कराई है। पुलिस अधीक्षक अवकाश कुमार ने बताया कि रविवार को एक 19 वर्षीय विमलेश शाह नाम के लड़के के लापता होने की सूचना मिली थी। पुलिस को सोमवार को उसका शव पास के ही रेलवे ट्रैक से मिल गया। यह घटना भोजपुर के बिहिया की है, जहां एक युवक की हत्या में शामिल होने के संदेह में उग्र भीड़ ने एक महिला के कपड़े फाड़ दिए और उसे निर्वस्त्र करके घुमाया। इस दौरान उसकी पिटाई भी की गई। इस मामले में स्थानीय पुलिस की लापरवाही पर पटना क्षेत्र के आईजी नैयर हसनैन खान ने सख्त कार्रवाई करते हुए बिहिया के एसएचओ सहित 8 पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया है। जिले के एसपी को सभी दोषियों के खिलाफ जांच कर कठोर कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। बिहिया थानेदार के खिलाफ विभागीय कार्रवाई भी चलेगी। यह घटना 20 अगस्त बिहिया के रेलवे स्टेशन के पास की है। शव मिलने की सूचना देने के बाद शाह के परिजनों को लगा कि उसकी हत्या रेड लाइट एरिया में रहने वालों ने ही की है। इसके बाद ग्रामीणों ने स्थानीय बाजार के कई दुकानों में आग लगा दी और कई लोगों की पिटाई भी की। उग्र ग्रामीणों ने एक महिला के कपड़े फाड़ दिए और उसके बाद उसे निर्वस्त्र करके घुमाया। इस दौरान महिला की पिटाई भी की गई। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि भीड़ ने पास से गुजर रही ट्रेन पर पथराव भी किया। उन्होंने बताया कि घटना स्थल पर पहुंची पुलिस को हिंसा पर उतारू लोगों को नियंत्रित करने के लिए हवाई फायरिंग करनी पड़ी। भीड़ की ओर से भी गोलीबारी की गई। उन्होंने कहा कि अब स्थिति नियंत्रण में है। इस मामले में आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। गौरतलब है कि इस तरह का यह कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले दिल्ली में एक मकान मालिक के बेटे और बहू ने 45 वर्षीय एक महिला की कथित रूप से पिटाई कर दी थी और उसे निर्वस्त्र करके घुमाया था। दरअसल पीड़िता उनके झगड़े में बीच बचाव करने की कोशिश कर रही थी। यह घटना दक्षिण पश्चिम दिल्ली के पालम इलाके की है। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में दिख रहा था कि महिला के कपड़े फटे हुए हैं और उसके शरीर पर चोटों के निशान भी हैं।
महिला ने पुलिस के पास इस सिलसिले में एक शिकायत दर्ज कराई है। इसके मुताबिक मकान मालकिन और उसका बेटा, उसकी बहू उसे पीट रहे थे। इस बीच इस महिला ने बीच बचाव कराने की कोशिश की तो उन्होंने उसे भी पीट दिया। शिकायत में महिला ने कहा है कि जब उसने भागना शुरू किया तो उन्होंने उसका पीछा किया और उसके कपड़े फाड़ दिए। पुलिस ने इस सिलसिले में एक मामला दर्ज कर लिया है। पंजाब नेशनल बैंक में 13,000 करोड़ के घोटाले का मुख्य आरोपी नीरव मोदी के यूके में होने की पुष्टि हुई है। यूनाइटेड किंगडम यूके ने कंफर्म किया है कि नीरव मोदी उनके देश ब्रिटेन में है, जिसके बाद सीबीआई ने प्रत्यार्पण के लिए अर्जी दे दी है। इंटरपोल की ओर से इस बात की पुष्टि की गई है। सीबीआई का कहना है कि ब्रिटेन की ओर से इस बात की पुष्टि होने के बाद नीरव मोदी के प्रत्यार्पण के लिए अपील की गई है। मेल के जरिए दी जानकारी। सीबीआई का कहना है कि ब्रिटिश अथॉरिटी ने रविवार को ईमेल के जरिए इस बात की पुष्टि की है कि पीएनबी घोटाले का मुख्य आरोपी और हीरा कारोबारी नीरव मोदी अभी ब्रिटेन में रह रहा है। सीबीआई के अनुसार इस बात की जानकारी मिलते ही गृह मंत्रालय को प्रत्यार्पण अनुरोध भेज दिया गया है। नीरव मोदी को भारत वापस लाने का अनुरोध अब विदेश मंत्रालय के जरिए ब्रिटेन भेजा जाएगा। कॉर्डन नोटिस जारी हुआ था। अधिकारियों ने कहा कि सीबीआई ने ब्रिटेन के अधिकारियों से नीरव मोदी को उसके खिलाफ इंटरपोल द्वारा जारी रेड कॉर्नर नोटिस के आधार पर हिरासत में भी लेने का अनुरोध किया है। इस साल जून में सीबीआई के अनुरोध पर रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया गया था। इंटरपोल किसी भगोड़े के खिलाफ जारी रेड कॉर्नर नोटिस में अपने 192 सदस्य देशों से कहता है कि उनके यहां उसके दिखने पर उसे गिरफ्तार किया जाए या हिरासत में लिया जाए। इसके बाद प्रत्यार्पण या निर्वासन की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। इसी महीने में लंदन में भारतीय उच्चायोग ने भगोड़े हीरा कारोबारी नीरव मोदी के प्रत्यार्पण आग्रह से संबंधित दस्तावेज ब्रिटेन के केंद्रीय प्राधिकरण को सौंपे थे। ब्रिटेन के प्रत्यार्पण कानून 2003 के तहत भारत श्रेणी 2 में आता है। इसमें ब्रिटेन की अदालत के अलावा देश के गृह मंत्री की मंजूरी की भी जरूरत होती है। बता दें कि घोटाले का खुलासा होने के बाद ही नीरव मोदी कई बार अपना ठिकाना बदल चुका है। हाल ही में खबर आई थी कि उसने सिंगापुर की नागरिकता के लिए अप्लाई किया है। हालांकि सिंगापुर ने उसे नागरिकता देने से मना कर दिया था। नीरव मोदी और मेहुल चौकसी पर फर्जी लेटर ऑफ अंडरटेकिंग के जरिए पंजाब नेशनल बैंक को 13,400 करोड़ रुपए का चूना लगाने का आरोप है। इन दोनों के खिलाफ सीबीआई, ईडी समेत अन्य जांच एजेंसियां लगातार जांच में जुटी हुई हैं और इनके प्रत्यार्पण की कोशिश की जा रही है। फिलहाल अभी के लिए खबरों में बस इतना ही। जुड़े रहिए kabeer news के साथ। नमस्कार।